नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपको मेरे चैन्ज में फिर से एक बार में हूँ आपकी वही अंजली हम आज भी उस मोल पर खड़ी हैं जहां किसी ने कहा था कि ठहरो हम अभी आते हैं आपने सब्सक्राइब करें हैं सबसे पहले आज इनका बर्टे हैं यह अनुवर्सरी है उनको मेरे तरह से ठेट सारे गुड़ विशुज तो चलिए अब शिरू करते हैं रिष्टो की खूब सूर्ती एक दूसरे की बात बरदाश करने में हैं खुद जैसा इंसान तलाश करो तो अकेले रह जाओगे अगर कोई तुम्हें नजर अंदास कर दे तो बुरा मत मानना क्योंकि लोग अक्सर अपनी हैसे से बाहर महंगी चीज़ को नजर अंदास कर देते हैं आपको लोगों की बातों पर ध्यान नहीं देना बलकि अपने आप ध्यान देना चाहिए कि सुठ जाएगा चाता बारिश को तो नहीं रोक सकता लेकिन बारिश में खड़े रहने का होसला जरूर देता है इसी तरहां आतम विश्वास सफलता की गरंटी तो नहीं देता लेकिन सफलता के लिए संकर्ष करने की प्रेणना जरूर देता है जिसे काम को करने में डर लग रखानत है जिससे करनी में आपको डर लग रहा है ये दुनिया वाले भी बड़े जीब होते हैं कभी हम से दूर होते हैं तो कभी करीब दर्द ना बताएं तो हमें कायर कहते हैं और दर्द बता दें तो हमें शायर कहते हैं सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि अचाप के लिए भागेशाली रंग जो है वो आज के लिए नीला याने के ब्लू रहने वाला है और जो लखी नंबर है वो नंबर बन रहा है आज के लिए नंबर छे जीवन में आज आपको प्रकती निज़रा सकते है मांसिक तनाव का सामना तो होगा फिर भी आपको अपने लक्ष के प्रती रास्ता मिलने के वज़े से उसकी और बढ़ने और प्रतन करके आप जो हैं बहुत ही जल्दी अपने लक्ष को हासल कर पाएंगे आपके हर फैसले में पूरी परिवार का जो सहयोग है वो आपको मिल सकता है बच्चों की जीवन में आज आज आप बहुत ही इंपोर्टेंट भूमिकाने भाने वाले हैं बच्चे जो हैं इस चीज से बहुत ही खुश होते नजर आएंगे बाकी सब कुछ बढ़िया रहेगा अध्यात्मी के लोगों की अगर आप सानेदे में रहेंगी तो आपका सल्फ कान्फिरंस है, मनोबल है उसमें काफी इजाफा हो सकता है तो ऐसे लोगों से जुड़ी जो धारमिक चीजें करते हों, इनका धारमिकी व्यक्तित्व हो तो प्लीज आप यह जरूर कीजेगा आप अपने एद्धिकेरद आस पास हो रहें गलत कामों को दूर करने का भी प्रयास करेंगे घर में किसी मांगलिक कारे अथव धारमिक आयोजन की भी प्लानिंग्स बगारा बन सकती है आर्थिक उन्ति के लिए किये किये जो प्रयास है वो काफी हद तक आपके सफल भी हो सकते हैं, सार्थ तक होंगे कुछ नगरी प्रवर्ति के लोगों से दूरी बना कर रखना बहत ज़रूरी है क्योंकि वे लोग जो है वो आपके कारों में आपरोद डाल सकते हैं, रुकाबर डाल सकते हैं तो प्लीज आपको जो है उनसे दूरी बना कर रखनी है किसी भी रोप में अपनी वाड़ी और क्रोद पर भी काबू रखीगा जरा क्योंकि ये समय सैयम और धैरिय से काम लेने का होगा समाजी का कारे किरम से जादा दखल अंदाजिय मत कीजेगा बनना आप और उसका जो असर है वो देखने को मिल सकता है सादे में आज जिस काम के लिए आपने अन्य जरूरी कामों को नजर अंदास किया था वैज पिकर सकता है अपनी अबेक्शाओं की पूरती ना होने से दुखों का सामना भी आपको करना पर सकता है निराशा भी लग सकती है हाथ में के लोगों को लेकिन आपको मिल रहे नए अफसरों की प्रति भी अपना ध्यान देना होगा अगर आपको नए मौके मिल रहे हैं, अफसर मिल रहे हैं तो उन पर ज़रा विचार विमर्ष कीजिए हो सकता है कि आपको उससे ज़्यादा बहतर मिल जाए तो प्लीज आप नए मौकों पर नए अफसरों पर ज़रा फोकस सरूर कीजेगा इससे में बहुत ही कंभीरता और सोच विचार कर फैसला लेने की ज़रूरत होगी आपको हलाकि आप अपनी प्रधिभासे, योगिता के जरीए, अपनी कारे को पोरी गंभीरता और संचीत की से साथ अंजाम देते हुए नजर आएंगे आज अच्छानक ही किसी पुराने फ्रेंट से मुलाकात भी होगी आपकी और आपसे मेल जोल हार्दे को खुशी प्रदान कर सकता है आज अप काफी गं जो है वो भूल सकते हैं इस मुलाकात से किसे विशेश विशेपर नौलज लेने में भी इंट्रेस्ट रहेगा आपका आपके फ्रेंट दे सकते हैं आपको साथ में कुछ उल्चे हुए मामले अभी बरकरार ही रहेंगे कई लोगों के लिए दिल की बिजाए जरा दिमाग से काम लेजएगा दिमाग की वास सुने हलाके कुछ विरोध ही लोग जो हैं आपके लिए परिशानी खड़ी करेंगे लेकिन उन्हें कामिया भी नहीं मिल पाएगी मालिक का जो हाथ है भगवान का वो आपके साथ रहेगा वादिवाद की कोई भी सिती बनने पर अपना सयमनाख होई आज मातारानी आपकी शित्रमों से आपको बचा कर रखेगे शान्ति पूरन तरीके से सब परिशित्यों का सामना भी आप कर पाएंगे इसे के साथ ही बागे बढ़ लेते हैं और बात कर लेते हैं आज के बिजनस और कैरिट के बारे में तो बिजनस और कैरिट में आज इवे विसाय में कुछ मुश्किलों और परिशानियों का कई लोगों को सामना करना पड़ सकता है हर एक को नहीं लेकिन आप में से कुछ लोगों को जिनकी भी अराशी है लेकिन धेरे धेरे परिस्थितियां जो हैं वो लगाता नॉर्मल होती नजर भी आएंगे आपको फ्यूचर को लेकर बनाई हुज जो प्लानिंग्स हैं उस पर जरगंभीरता से विचार भी मर्श कीज़ेगा आने वाले समय में आपको जरूर फायदा होगा युवा वर्ग का अपना पूरा ध्यान कैड़िट को बहतरीन बनाने में लगा ही रहेगा और बनाना भी चाहिए लगाना भी चाहिए इस चीज़ पर काम से रिलेटिट बातों में ध्यान देने के लिए अपने एकागरता फोकस को बढ़ाने की कोशिश है जब तक फोकस होगा तभी आप अच्छे से काम कर पाएंगे हर एक चीज़ को विपार और कामकाज के सिलसले में आज आप में से कुछ लोगों को यातराई भी करनी पिड़ सकते है कुछ इंपोर्टिंट कारियों में किसी अनुभव यानि एक्सपर्ट इफ्यक्ति की सलह लेना मश्वर लेना बहुत ही बढ़िया रहेगा आपकी इंकमें जाफा दे सकता है अजिस लेकिन हाज जल्दबाजी मत कीज़ेगा क्योंकि छोटी सी लापरवाही बड़ी परिशानी खड़ी कर सकती है आज के दिन किसी कॉन्फरेंस आरे में जाने का भी आपको अमंतरन मिल सकता है तो जरूर इसको अटेंड कीज़ेगा यूही निकारीगा मत नई नोकरी की वज़े से इन नई शहर में तबादला होने की अशंकाएं भी बन सकती है तो जरूर इस बात पर भी आपको गौर फर्माना होगा कि आपके लिए क्या ठीक है क्या नहीं ठीक है आपको हर चीज़ को आज जो है अच्छे तरीके से करनी होगी और नजर रखनी होगी सब पर तो ये बात की हमने भी करियर किया और आगे बढ़ते हैं बात करते हैं लव लाइफ के बारे में लव लाइफ कहती है कि आज परिवार के साथ कोई धार्मे की यात्रा से रिलेटिल आज प्रूग्राम बन सकता है लेकिन प्रियम प्रसंग और संबंद जो है ब तो प्लीज इस पर विचार विमर जरूर कीजेगा अज आपके द्वारा लियागा जो फैसला है आपके पार्ण को शिरुवात में दुखी कर सकता है लेकिन आपके विचारों को वो समझ पाएंगे लेकिन धीरे-धीरे लव लाइफ में आज करे लोगों को थोड़ी सी निराशा का सामना करना पर सकता है पती-पती में किसी बात को लेकर भी मत भेद बढ़ेगा प्राब्लम्स को शांती पर उतरेके से सुलजाने का प्रतन कीजे हाला कि आप काम का जो परवारी के जम्मेदारियों में बहतर तालमल बनागर ही रखेंगे आप में यह उनर है कि आप जल्दी से बालंस कर लेते हैं हर चीज़ को तो प्लीज इस बार भी ज़रा बालंस करके रखिए आपका पार्णर कहीं आपसे नरास होकर चलाना चाहे कहीं दूर तो आप प्लीज अपने पार्णर को संभल कर रखेगा अब आगे बढ़ते हैं बात करते हैं स्वास्ते की तो स्वास्ते कहता है कि जादा मेहनत और तनाव का नेकटीव असर आज आपके स्वास्ते पर पढ़ता हुआ नज़र आएगा कुछ समीत ध्यान मैडिटेशन में लगाईएगा इससे जो हैं आपको काफी हद तक मांसिक सुकून मिल सकता है या आपर किसी नदी के पास गार्ण में समय भी ताइए बहुत बढ़िया रहेगा येज़े के साथ ही आज करी लोगों को गैस की तकलीव भी हो सकती है रात में सता सकती है फ्राइट फूर्ड, जंक फूर्ड, प्लीज, वावाइड कीजिए और हल्दी खाना खाये बलकि बॉल्ड वैज़री बस भी शामिल कीजिए जैसे कि ब्रॉकली हो गई ये सब चीज़ें तो बहुत अच्छा रहेगा आज एक कफ की समस्यां करी लोगों को तकलीव दे सकती है इस समय को पुराना रोग भी दुबारा उभर सकता है अपनी चांच करवाएं और उची समय पर रिलाज करवाएं तो आप जल्दी ही सरोग से निजात पा सकते हैं दूर कर सकते हैं इस रोग को और अपना खयाल जरूर रखेगा इसके साथ ही चलिए बंत में बात कर लेते हैं आज के विशेश युपाय के बारे में तो विशेश युपाय आज के दिन आप करें कहता है कि आज आपको जो है विरत जरूर रखना चाहिए अगर आप में अगर आप रखना चाहते हैं तो ही रखे अगर आप नहीं रखना चाहते हैं तो कोई बात नहीं इसके इलावा जो है आप अपनी इश्चिदेव के मंत्रों का जो है वो चाप सरूर कीजेगा तो दोस्तों कि आप कोई वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक करें, शेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बेब को भी प्लीज मत भूलेगा, धन्यवार